Hello everyone, welcome back friends. बहुत दिनों से मेरा बहुत ज़्यादा मन हो रहा था मोमोज़ खाने का, इसलिए मैंने सोचा कि कुछ ज़्यादा ही अमाउंट में बनाते हैं और जी भर के एंजॉय करते हैं मोमोज़ को। और तो इसलिए मैंने सारी सब्जियों को एक साथ बारीक बारीक काट लिया है और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सब्जियां ले सकते हैं। इसमें फिर मैंने डाला है अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट और साथ में मैंने काली मिर्च भी इसी में क्रश कर ली कि अलग से ना करना पड़े, क्योंकि घर पे तो जुगाड़ चलता ही है। तो मैंने एक साथ ही कर लिया है और उसके बाद इसको वेजीज़ में डाल देते हैं, मिला देते हैं। और टेस्ट तो काली मिर्च और लहसुन से ही आता है, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है। और फिर उसके बाद इसमें नमक डाला मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक डालने से वेजीज़ ना पानी छोड़ने लगती हैं, जिसके लिए मैंने आ, क्या किया कि इसको एक छन्नी के ऊपर रख दिया। छन्नी के ऊपर रखने से जो भी एक्स्ट्रा पानी था वो नीचे आ, पतीले में आ गया। तो इसको अलग कर लिया मैंने। फिर चटनी के लिए प्रिपरेशन की, बारीक कटे टमाटरों को पीसेस में काट के उसको बॉईल कर लिया, फिर उसको पील ऑफ कर लिया। फिर अदरक लहसुन मिर्च मिर्च डाल के, मिर्च भी मैंने बॉईल करने में ही डाल दिया था। फिर उसको आ, मैंने सिंपली थोड़ा सा गाढ़ा कर लिया, सोया सॉस डाला, विनेगर डाला और इसमें आप चाहें तो दरदरा पिसा हुआ धनिया डाल सकते हैं। मैंने पीरी पीरी डाला है क्योंकि जुगाड़ तो चलता ही है। मोमोज़ को थोड़ा ईज़िली बनाने के लिए मैंने उसको फिलअप किया है गुजिया बनाने वाले की मदद से। और मैं ये कर ही रही थी कि अचानक से मुझे इन्फॉर्मेशन मिली कि मुझे Tarapith जाना है। ये अचानक से बुलावा था माता जी का। Tarapith वेस्ट बंगाल में है और जब सती के मृत शरीर को लेके शंकर जी तांडव कर रहे थे तो वहाँ पे उनकी आँख की पुतली का तारा गिरा था, इसलिए इस मंदिर का नाम हो गया Tarapith. ये एक चमत्कार से कम नहीं था क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि आज मैं निकलूँगी, वहाँ दर्शन करने जाऊँगी और लॉकडाउन की वजह से एकदम खाली था। हम मंदिर के रास्ते में पहुँच चुके हैं और यहाँ पे हैं बहुत सारी दुकानें, लेकिन एकदम खाली है। ये जब टाइम होता है ना नॉर्मल वाला, तो इन्हीं गलियों में जगह भी ना मिलती, लेकिन हम ओमिक्रॉन के टाइम पे आए हैं, लॉकडाउन के टाइम पे आए हैं, तो बहुत एकदम खाली खाली से था। बहुत अच्छी से वाली फीलिंग आ रही थी पहुँच के और हम हमें अंदर से बहुत ग्रेटिट्यूड भी फील हो रहा था। और अब हम पहुंच चुके हैं मंदिर में। मंदिर के अंदर मोबाइल ले जाना, रिकॉर्डिंग करना मना था, तो इसलिए रिकॉर्ड नहीं कर पाई हूँ मैं, लेकिन ये लक था मेरा कि मैंने आरती भी अटेंड की, पर्सनली माता जी के दर्शन भी किए, क्योंकि भीड़ बिल्कुल भी नहीं थी तो इसलिए कोरोना का ख़तरा भी कम हो गया, क्योंकि हम किसी के भी संपर्क में नहीं आए थे सिवाय माता जी के अलावा। तो कुछ ऐसा रहा मेरा आज का दिन। आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। Bye bye.